क्या आपको पता है 1930 में दो साइकोलोजस ने एक बेबी चिंपैंजी को एडॉप किया था और उससे रेस करने की कोशिश की थी अपने बच्चे डॉनल्ड के साथ बस ये देखने के लिए कि क्या चिंपैंजी बेबी और हुमन बेबी को साथ मेर करने से क्या चिंपैंजी भी यूमन बेबी की तरह बेव करेंगे पर ज्यादा नहीं बस नौ महीनों बाद ही उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट बंद कर दिया क्योंकि इससे चिंपैंजी तो चिंपैंजी रहा पर उनका खुद का बेटा टॉनल्ड चिंपैंजी की तरह बेव करने लग गया